Assalamalikum everyone, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं बना रही हूँ यहाँ पे दही बड़ों का chaat masala. मैंने अभी थोड़े दिन पहले fresco k dahi baray बनाए थे, उस पर मैंने ये chaat masala यूज़ किया था। बहुत ही चटपटा और मसालेदार ये मसाला बनके तैयार होता है। इसको आप किसी भी चाट के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। हल्की आंच में मैंने पैन गरम कर लिया है। इसमें डाल रही हूँ मैं दो टेबलस्पून ज़ीरा, साबुत ज़ीरा लिया है सफ़ेद वाला, और दो टेबलस्पून मैं इसमें साबुत धनिया डाल रही हूँ। दोनों का मेजरमेंट सेम रहेगा। वन टेबलस्पून मैं इसमें सौंफ डाल रही हूँ। और मैंने यहाँ पे तकरीबन बीस से बाईस ये बट, चिली बटन्स लिए हैं। आप चाहें तो लंबी वाली भी चिलीज ले सकते हैं, वो थोड़ी तीखी ज़्यादा होती हैं, उस हिसाब से आप डाल लीजिए। और इन चारों चीज़ों को हमने हल्की आंच पे इसको रोस्ट करना है, तब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए और इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू ना आ जाए। तो ये हो चुका है, देखें इसका कलर चेंज हो चुका है, खुशबू भी आना शुरू हो गई है। तो इसको मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसको ठंडा कर लेंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है, एक और बैच जो है मसालों का वो हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं। हल्की आंच पे सेम पैन रखा हुआ है, इसमें डाल रही हूँ मैं वन टीस्पून काली मिर्च और डाल रही हूँ इसमें हाफ़ टी स्पून में अजवाइन। इसको जो है हल्की आंच पे बस एक से दो मिनट ही रोस्ट करेंगे। इसको अलग रोस्ट करने का रीज़न ये था कि सौंफ ज़ीरे को थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है और अजवाइन वगैरह को कम टाइम लगता है। चार लौंग डाल रही हूँ मैं इसमें और गैस बंद कर दूँगी इस पॉइंट पे। और जो तवा गरम है, पैन गरम है, उसी में ये लौंग भी रोस्ट हो जाएंगी। तो इस मसाले के बैच को भी मैं पुराने वाले बैच के साथ साबुत धनिया और ज़ीरे के साथ मैं मिक्स करके रख लूँगी। और जब ये ठंडे हो जाएंगे तो इसको हम एक ग्राइंडिंग मिल में डाल के इसको हम बारीक पीस लेंगे। अगर आप बाज़ार के स्टाइल में बना रहे हैं तो इसको बारीक पीस लीजिए, और अगर आपको थोड़ा सा दरदरा रखना है, कुटा हुआ रखना है, तो इसको थोड़ा मोटा मोटा पीस लीजिए। और इसके अंदर हम डालेंगे पहले खटाई, क्योंकि खटाई में थोड़ी सी गांठें होती हैं तो वो सही से मिक्स हो जाएँ, तो खटाई के साथ हम ये सारे मसाले पीस लेंगे। ये देखिए मसाले बहुत अच्छे से पिस चुके हैं। अब इसमें थोड़ी सी चीज़ें हम और मज़ीद डालेंगे। मसालों में अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पे नमक और साथ में डाला है काला नमक। दोनों चीज़ें आधी आधी डाली हैं ताकि नमक का फ्लेवर बैलेंस हो जाए। और डाल रही हूँ मैं इसमें वन फोर्थ टी स्पून टाटरी। बाज़ार की मसालों में टाटरी पड़ती है, इससे इनकी शेल्फ़ लाइफ बढ़ जाती है। इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे हाथ से हम मिक्स कर लेंगे। और इसके साथ इसमें मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ टी स्पून के करीब सूखी अदरक, सोट जिसे बोलते हैं, अदरक का पाउडर मिलता है, इसको भी हम डाल लेंगे। ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा जो है परफेक्ट chaat masala बिल्कुल बाज़ार वाले फ्लेवर का ही बन के तैयार हो चुका है। इसको आप दही बड़ों पे यूज़ करें, चनों पे यूज़ करें, बहुत ही डिलीशियस लगता है, बहुत ही चटपटा सा और बहुत ही मसालेदार बन के तैयार होता है। इसको जो है मैं एक क्लीन सूखी ग्लास की बॉटल में स्टोर करूँगी, इससे इसकी शेल्फ़ लाइफ बढ़ेगी। प्लास्टिक की बॉटल में शेल्फ़ लाइफ थोड़ी सी कम हो जाती है। और इसको इसमें रखने के बाद आप इसको अपने सारे मसालों के साथ जो आप काउंटर टॉप पे रखते हैं, इसके साथ आप इसको रख सकते हैं। तो ये हमारा बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ ये हमारा दही बड़ों का chaat masala बन के तैयार हो चुका है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, इसको इस्तेमाल कीजिए। मुझे उम्मीद है ये आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ अपना फीडबैक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। फ्रेंड्स और फैमिली के साथ वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।